ताकतवर पहले लग रहा था मतलब पेपर्स पर कि यूकरेन पर जब चाहे रशा कबजा कर सकता है लेकिन आज आटवे दिन हम खड़े हुए है और युद्ध जारी है कीव पर रशा कबजा नहीं कर पाया है तो ऐसे में अब ये सवाल कड़ा होता है कि कौन पाफुल है यु गुद्ध की दबाई की बारे में बतारी हूं आपको रूस फिर ये दावा कर रहा है कि thinking विना को हमने कर दिये हैं यु चैसोerm के दावा किया यू कर रहा है एग 1517 फोर बाक तर बंग गाडियों को हमने तबाह कर दिया है, दोनों मुलकों के अपने-अपने दावे हैं यहां पर देख लिजिए, 49 एर डिफेंस सिस्टम, रूस कह रहा है हमने युकरेन के मार गिरा है, खतम कर दिये, तबाह कर दिये, युकरेन कह रहा है, 11 एर डिफेंस सिस्टम, हमने रशा के खतम कर दिय दिये हैं 67 multiple rocket system रशा ये कह रहा है दुनिया को कि हमने युक्रेन के उड़ा दिये हैं खतम कर दिये हैं बयाली इस multiple rocket system बरबाद हमने कर दिये हैं युक्रेन कह रहा है आम लोगों पर हम अमला नहीं कर रहा है यह रूस दावा कर रहा है लेकिन 2000 से ज्यादा लोगों की मौत हु पूश लेते हैं यह सारे जो दावे हैं दावों को लेकर आप लोग क्या सोचते हैं जैनरल कुलकर्णी आप से शुरूबात कर रही है यह देखे जैसे मैं आपको रूबीका बता रहा था कि हर इस तरह के लड़ाई होती है दावे किये जाएंगे क्लेंस कांटर क्लेंस किय जाएंगे हम लोगों ने लेकिन इस बात को जरूर दर्शाता है कि लड़ाई हो रही है यह कहना कि यूक्रेन वूड भी आ वाक ओवर वो नहीं है और यह इस बात को क्यो मैं कह रहा हूं कि यूक्रेन कांट यूक्रेन भी विश्व का टॉप 10 डिफेंस एक्स्पोर्टर है अगर वो दुनिया का सबसे बड़ा रॉकेट लॉंचर मैनिफाक्चर है टैंक्स बनाता है एक्राउट बनाता है नूकलियर की टेक्नॉलजी है उसके पास तो ऐसे नहीं है कि यूक्रेन जो है स्पेंट पॉस है यूक्रेन में काफी दम है और वही नहीं और रूस भी ये सब के सामने कड़ा है और कोई भी रूस को सर्फ अपने यूक्रेन को आश्वासन दे रहे हैं सहनुभूती दे रहे हैं पर कोई भी हिम्मत नहीं कर रहा है यूक्रेन के लिए वहाँ पर जाकर के लड़ने के लिए क्या दर्शाता है कि और उसके बावज़ूद यूक्रेन यह रूस को भी लगा कि शायद उक्रेन क्योंकि सब्मंद ऐसे हैं दोनों देश एक ही भाई है जनरल फिर ऐसे में सवाल यह खड़ा हो जाता है और यह कई लेखों में आया है कई रक्षा विशेशक यह इस बात की तरफ इशारा कर रहे हैं कि रूस की शर्ते उक्रेन को आज नहीं कल माननी माननी है तो क्या इस वक जैलेंस्की जो है वो अपने मतलब के लिए पूरे के पूरे राच और कर दे रहे हैंगे ऐसे सवाल उच रहे हैं बिल्कुल बिल्कुल रुटिका ऐसे है जलेंस्की में जोश है होश नहीं है उसको इस बात का एसास नहीं है कि उसने अपने देश को तबाह करके समस्याएं हैं रूस की बहुत जादा बढ़ जाती है और उस चीज को मद्दे नजर रखते हुए 2008 में रूस ने दिखाया क्यों क्या होता है जौजिया में उसके बाद फिर से 2014 में दिखाया है जब यूक्रेन ने अपना पस्चिम की तरफ रुख बदला तो क्रीमिया उन्हो कि जो है वो भी खुद उनके दिमाग पर बार बार एक तरीके से था कि हम रूस से अलग होंगे और इसमें कोई शक नहीं है जिस प्रकार से यूक्रेनियन लड़ रहे है इस प्रकार से यूक्रेनियन ने जरूर आज 8वा दिन है और हम लोग कह रहे हैं कि दसवे दिन, 12 दि और चेवमूर्ड़ चुछ भी हो मकसद यह यहॉर् हाँ कि यूक्रेन कडाके के क directions दे रा एर रूस को और रूस भी इस बात bell जानता है कि यूक्रेन के अंवााख नहीं है और यही कारण है कि कारण कीव को लेने से पहले ओके कार्कीव को असने तभार करकर के रखा है और बार बार ये बॉर्निंग मिल रही है एबी पी नियूज आप को रखे आगे